मेरे प्यारे छात्रों, नमस्कार। आज मैं आपके समक्ष एक कविता, स्वरचित कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ और इस कविता का शीर्षक है, इस कविता का टाइटल है, seekha hai maine yahi कि। देखिए, हम अपने पूरे जीवन काल में कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं और इस सीखने की प्रक्रिया के आधार पर ही लोग हमें अनुभवी कहते हैं, लोग हमें वेल एडुकेटेड कहते हैं, लोग हमें एक्सपीरियंस्ड कहते हैं। तो मैंने भी अपने 11 साल के टीचिंग करियर में और 38 साल के उम्र में जो जो सीखा है उसको एक छोटी सी कविता के रूप में आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। और मेरा ये दृढ़ विश्वास है कि अगर आपने इस कविता के शब्दों को और इस कविता के सार मर्म को अपने जीवन में उतारा तो सफलता सुनिश्चित है आपके जीवन में। कविता कुछ इस प्रकार है। seekha hai maine yahi कि, seekha hai maine yahi कि व्यक्ति शाश्वत नहीं, व्यक्तित्व शाश्वत है। जीवन शाश्वत नहीं, जीवनी शाश्वत है। लोगों ने कहा है मुझसे जमाने के हिसाब से चलो, seekha hai maine yahi कि छल शाश्वत नहीं, फल शाश्वत है। शिक्षक कर्म में लीन हूं मैं, नैतिक धर्म के अधीन हूं मैं, seekha hai maine yahi के नकल शाश्वत नहीं, अकल शाश्वत है। तरह तरह के आविष्कारों ने दिया है अपराधों को बढ़ावा, seekha hai maine yahi के मजा शाश्वत नहीं, आनंद शाश्वत है। तुम अपने अपनों के बारे में सोचते हो, इसलिए दूसरों का बुरा करते हो, मैंने तो यही सीखा है कि विलास शाश्वत नहीं, विचार शाश्वत है। अगर हम लोग इस कविता के सार के बारे में बात करें तो निश्चित रूप से इस कविता का सार आपको अंदर से बदल कर रख देगा। देखिए, अपने अनुभवों के आधार पर मैं ये जान पाया हूँ कि व्यक्ति शाश्वत नहीं है। शाश्वत कहने का मतलब है परमानेंट, फॉरएवर, जो हमेशा रहे। तो व्यक्ति हमेशा नहीं रहता, लेकिन व्यक्ति का व्यक्तित्व हमेशा रहता है। अगर उसका व्यक्तित्व वर्थ हो तो, अगर उसका व्यक्तित्व अनुकरण करने योग्य हो तो। आज हमारे सामने देखिए बाबा साहेब भीमराव रामजी अंबेडकर का उदाहरण, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का उदाहरण है, जिनके व्यक्तित्व के कारण ही लोग आज भी उनके प्रशंसक हैं और वो सदा सदा के लिए रहेंगे। उसी प्रकार देखिए, जीवन शाश्वत नहीं है। अगर या कोई भी प्राणी जन्म लेता है तो उसकी मृत्यु भी निश्चित है। जीवन के साथ मृत्यु तय हो जाती है। इसीलिए जीवन तो शाश्वत नहीं है, लेकिन जीवनी शाश्वत है, अर्थात बायोग्राफी शाश्वत है। आप अपने जीवन में ऐसे ऐसे कर्म कीजिए कि आपके जीवनी पर लोग अपने सकारात्मक टिप्पणी दे, आपके जीवनी को लोग अपनाने की चेष्टा करें।
लोगों ने कहा है मुझसे ज़माने के हिसाब से चलो, सीखा है मैंने यही कि छल शाश्वत नहीं फल शाश्वत है। देखिए, आपको पग पग पर ऐसे लोग मिलेंगे जो आपसे कहेंगे ज़माने के हिसाब से चलो, और ज़माने के हिसाब से चलो कहने का अर्थ हुआ अपने प्रतिदिन के जीवन में धोखाधड़ी का समावेश करो। लेकिन याद रखिए, छल धोखा शाश्वत नहीं है, फल शाश्वत है। आप किसी व्यक्ति को एक दिन धोखा दे सकते हैं, दो दिन धोखा दे सकते हैं, तीसरे दिन वो समझ जाएगा कि ये आपको धोखा दे रहा है और वो आपके साथ फिर अपना संबंध आगे नहीं बढ़ाएगा। और एक उदाहरण और भी ले लीजिए कि मान लीजिए आपने बहुतों को धोखा दिया और इन फ्यूचर कोई अगर आपका इतिहास लिख रहा है, आपकी जीवनी लिख रहा है, तो क्या अगर वो उस छल को भी, आपके किए गए धोखों को भी उसमें शामिल करेगा तो क्या आपको ये अच्छा लगेगा? नहीं ना। इसीलिए याद रखना, छल शाश्वत नहीं है। एक बार धोखा देना, दो बार धोखा देना और अपने व्यक्तित्व को सदा के लिए मलिन कर लेना बिल्कुल भी उचित नहीं है। फल शाश्वत है। आपने जैसे कर्म किए हैं फल तो आपको मिलेंगे ही और वो हमेशा शाश्वत है। इसीलिए अपने जीवन में धोखाधड़ी का समावेश बिल्कुल ना करें। शिक्षक कर्म में लीन हूँ मैं, नैतिक धर्म के अधीन हूँ मैं, सीखा है मैंने यही के नकल शाश्वत नहीं, अकल शाश्वत है। देखिए, जब मैं एग्ज़ाम ड्यूटी कर रहा होता हूँ तो कुछ बच्चे कभी-कभी सेखी में कह देते हैं कि क्या सर आपने कभी चीटिंग नहीं की? देखिए, चीटिंग करना या नकल करना जो है वो टेम्प्रोरी सॉल्यूशन है, it's not a permanent solution. लेकिन अगर आपके पास अकल है ना, आपके पास बुद्धि है, तो आपको कभी नकल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मुझे तो ये नहीं समझ में आता है कि आज के ज़माने में जब शिक्षा का माध्यम इतना उन्नत हो चुका है, आपको सिलेबस पहले दे दिया जाता है और बता दिया जाता है कि इतना ही पाठ्यक्रम आपको पढ़ना है इस परीक्षा के लिए, बावजूद छात्र इसके लिए प्रिपेयर नहीं होते। वो नकल करने को ही एक आसान तरीका मानते हैं, जबकि ये परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। इसीलिए नकल जो है वो परमानेंट नहीं है, अकल परमानेंट है। अगर आपके पास अकल है, बुद्धि है, तो आप अपने जीवन को एक सही डायरेक्शन में ज़रूर लेकर आगे बढ़ेंगे। तरह-तरह के आविष्कारों ने दिया है अपराधों को बढ़ावा, सीखा है मैंने यही कि मज़ा शाश्वत नहीं, आनंद शाश्वत है। यहाँ पर देखिए, मज़ा और आनंद दोनों तो सुनने में एक जैसा लगता है, लेकिन ये एक शब्द है नहीं। आनंद का संबंध जो होता है वो मन से होता है और मज़ा का संबंध जो होता है वो प्रायः शरीर से होता है। देखिए, आप एसी में आराम से दिन बिता रहे हैं तो आपको आनंद नहीं आ रहा है, वो आपको मज़ा आ रहा है। और जब आप कुछ ऐसा सीखते हैं जिससे आपके अंदर सकारात्मक परिवर्तन होता है, आपका मन प्रफुल्लित हो जाता है, तो उसे कहते हैं आनंद।
मज़ा के लिए हो सकता है आपको पैसे खर्च करने पड़े, लेकिन आनंद के लिए आपको पैसे खर्च नहीं करने पड़ते। मज़ा पाने के लिए आपको तरह-तरह के आविष्कारों अर्थात इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स, बंगला, कार, बहुत रुपए पैसे की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन आनंद के लिए इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। इसीलिए कहा गया है कि तरह-तरह के आविष्कारों ने दिया है अपराधों को बढ़ावा। आप देखिए, हर दिन हम अखबार में तरह-तरह के क्राइम्स के बारे में, अपराधों के बारे में पढ़ते हैं और इसके पीछे तीन चीज़ ही विद्यमान रहती है, सेक्स, मनी एंड रिलीजन, मूल रूप से। और यही कारण है कि अपराधों को बढ़ावा दे रहा है। सीखा है मैंने यही कि मज़ा शाश्वत नहीं, आनंद शाश्वत है। तुम अपने अपनों के बारे में सोचते हो इसलिए दूसरे का बुरा करते हो। देखिए, आज की स्थिति ऐसी हो चुकी है कि दुनिया में 760 करोड़ लोग हैं। भीड़ बहुत बढ़ चुकी है, लेकिन इस भीड़ के साथ-साथ अजनबीपन भी बढ़ गया है, एलियनेशन भी बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि अब हम लोग केवल अपने परिवार तक सीमित हो गए हैं और बहुत सारे परिवार वाले केवल अपने अपनों के बारे में सोचते हैं, इसलिए दूसरों का बुरा करते हैं। मैंने तो यही सीखा है कि विलास शाश्वत नहीं है। आप विलास कर रहे हैं या विलासितापूर्ण जीवन या हर सुख सुविधा से अपने परिवार वालों को लैस करना चाहते हैं, ये गलत है, ये शाश्वत नहीं है। विचार शाश्वत है। एक अच्छे विचार सोसाइटी को दीजिए, अपने परिवार वालों को दीजिए और देखिएगा वो विचार शाश्वत रहेगा, सदा सदा के लिए रहेगा। एक विचार आपका जीवन बदल सकता है। तो उम्मीद करता हूँ छात्रों, आपको मेरी ये कविता, छोटी सी कविता जरूर ज्ञानवर्धक लगी होगी। हम पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।